तो हेलो दोस्तों, Fantastic Flavour Food में आप सभी का स्वागत है। तो आज बनाएंगे बिल्कुल हेल्दी और नए तरीके का ये नाश्ता। सुबह की जल्दबाजी में अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि नाश्ते में क्या बनाएं, तो इस मज़ेदार सी रेसिपी और नई सी रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं, जो बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम समय में ये बन करके तैयार हो जाता है। तो चलिए आइए आज की ये मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसके लिए आधा कप मूंग को मैंने भिगो करके रख दिया था। तो अगर आप इसे सुबह बना रहे हैं तो रात भर इसे भिगो करके रख दीजिए। और जितना मूंग लिया है मैंने उसका आधा चावल और दो टेबल स्पून यहाँ पे चना दाल लिया था। इसे भी मैंने साथ ही भिगो करके रख दिया था और जो कि सुबह तक बढ़िया से फूल चुके हैं। अब इसके बाद इसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसमें डाल देंगे तीखेपन के लिए हरी मिर्च, साथ ही अदरक का टुकड़ा एक इंच जितना, और इसी के साथ यहाँ पे दो टेबल स्पून हम दही ऐड करेंगे। तो फ्रेश दही या खट्टी दही किसी का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके पीस लेना है। तो इसका पेस्ट हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, इस तरीके से थिक रहना चाहिए। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बिल्कुल इसी तरीके की कंसिस्टेंसी वाला बैटर हमें चाहिए होगा। तो आप इसे बहुत ही बढ़िया से पीसिएगा थोड़ी देर के लिए, मतलब मिक्सर को पाँच मिनट के लिए घुमा करके पीसिएगा ताकि इसमें अच्छे से एरेशन हो जाए, जिससे हमें इसे फेंटने की ज़्यादा ज़रूरत ना पड़े। अब इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक ऐड किया है मैंने, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच यहाँ पे अमचूर पाउडर ऐड करेंगे, साथ ही थोड़ा सा गाजर दो टेबल स्पून के करीब और दो से तीन टेबल स्पून के करीब मैंने यहाँ पे प्याज ऐड किया है, थोड़ा सा हरा धनिया और आधा चम्मच नींबू का रस ऐड करेंगे। नींबू का रस ऐड करने से इसमें बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है, चटपटा खट्टा मीठा टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा बैटर बढ़िया से बन करके रेडी हो गया है। अब इसे और भी मज़ेदार बनाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा तेल ऐड कर देंगे, लगभग एक चम्मच के करीब, एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। इससे हमारा नाश्ता जो है वो बहुत ही सॉफ्ट बन करके तैयार होगा। तो इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे और आप देख सकते हैं बैटर हमारा थिक है, इसी तरीके की कंसिस्टेंसी चाहिए। तो चलिए इसे रखते हैं थोड़ी देर रेस्ट के लिए। बना लेते हैं एक मज़ेदार सी चटनी जो इसके साथ परफेक्ट जाती है। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है जिसे रफली चॉप कर लेंगे। तो कच्चा टमाटर मैंने इस्तेमाल किया है, साथ ही चार से पाँच कली लहसुन की, थोड़ा सा अदरक ऐड करेंगे आधा इंच के करीब, हरा धनिया ऐड करेंगे, साथ ही दो हरी मिर्ची मैंने ऐड की है। स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और आधा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे और यहाँ पे आधा चम्मच के करीब नींबू का रस ऐड करेंगे। इससे हमारी चटनी बहुत ही चटपटी बन करके तैयार होगी। अब थोड़ा सा पानी डाल करके इसे हमें पीस लेना है। तो चटनी की थिकनेस मैंने थोड़ी सी पतली रखी है क्योंकि इस रेसिपी के साथ थोड़ी चटनी पतली ही अच्छी लगती है। तो आप देख सकते हैं ये हमारी मल्टीपर्पज़ चटनी बन करके तैयार है। बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल है, लेकिन खाने में बहुत ही मज़ेदार।
तो चलिए अगली तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके का एक मोल्ड ले लिया है, आप कोई भी बर्तन में बना सकते हैं। तो यहाँ पे इसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और जो हमारा बैटर है वो भी अच्छा खासा रेस्ट कर चुका है। अब इसके बाद इसमें हम एक चम्मच इनो ऐड कर देंगे। तो जो पूरा पाउच होता है ना, उसका मैंने आधा पाउच इसमें इस्तेमाल किया है। तो समझ लीजिए कि आधा छोटा चम्मच हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। तो बहुत ज़्यादा इनो का इस्तेमाल नहीं करना है। और इसके बाद जो ग्रीस किया था हमने टिन, उसमें हमें इस बैटर को आधा ऐड कर देना है। तो पूरा नहीं ऐड करेंगे, आधा ही ऐड करना है हमें। और इसे अच्छे से थोड़ा सा बराबर कर लेंगे ताकि इवनली सब तरफ से ये हमारा सेट हो जाए। तो इसे अब हम स्टीम करेंगे। स्टीम करने के लिए मैंने यहाँ पानी पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और इसे हम हाई फ्लेम पे 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे, या तब तक स्टीम करेंगे जब तक कि टूथपिक जो है वो क्लियर नहीं आती। तो आप देख सकते हैं 10 मिनट के बाद ही हमारा जो बैटर है वो बढ़िया से स्टीम हो गया है। हाई फ्लेम पे स्टीम करना है और इसे ठंडा होने देना है। जैसे ही थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, इसके साइड्स को इस तरीके से स्क्रैप कर लेंगे और यहाँ पे मन मुताबिक पीसेस में हम कट कर लेंगे। तो मैं इसे स्क्वायर पीसेस में कट कर रही हूँ, जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। और ये देखिए, आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम जालीदार, एकदम सॉफ्ट बन करके तैयार हुआ है। ये देखिए, तो है ना बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता। तो आप चाहे तो इस नाश्ते को इसी तरीके से हेल्दी तरीके से खा सकते हैं। तो हाई प्रोटीन वाला हमारा ये नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। आप इसे इसी तरीके से खा सकते हैं या फिर इसे लगा सकते हैं बहुत ही मज़ेदार सा तड़का। इसके लिए एक चम्मच तेल गरम करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे। साथ ही ऐड कर देंगे थोड़ा सा सरसों और इसी के साथ यहाँ पे मैं आधा चम्मच के करीब ज़ीरा ऐड कर दूँगी और इसके बाद इसे हल्का सा क्रैकल होने देंगे। जैसे ये सारी चीज़ें अच्छे से तिड़कने लगेगी, हमें इसमें ऐड कर देना है हरी मिर्ची और थोड़ा सा इसे मिला लेना है। और इसी के साथ हम यहाँ पे चार से पाँच करी पत्ते को तोड़ करके ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। करी पत्ते से इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और इसके बाद इसके टेस्ट को और बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पे आधा चम्मच के करीब तिल ऐड करी हूँ, सफ़ेद वाला तिल। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अब इसे हम थोड़ा सा बराबर कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे हमें फ्लेम को मीडियम कर लेना है और मीडियम फ्लेम पे ही इसे हमें पका लेना है। तो यहाँ पे देखिए इसे मैंने इस तरीके से सेट कर लिया है। अब इसके बाद हमने जो पीसेस कट करके रखे थे उन्हें हमें इस तरीके से अरेंज कर देना है। एक एक करके इस तरीके से अरेंज कर दीजिए और जैसे ही हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए नीचे की तरफ से तो आप इसे उलट दीजिए। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। तो उलटते पलटते हुए इसे अच्छे से हमें सेक लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इनका कलर कितना बढ़िया आया है, देखने में बहुत ही टेस्टी लग रहे हैं, खाने में तो बहुत ही मज़ेदार। यकीन मानिए इसका टेस्ट आप एक बार बना लेंगे ना तो आप इसका टेस्ट भूलेंगे नहीं और हर बार यही नाश्ता बनाने का डिमांड आएगा। तो इस तरीके से मैंने सारे बना करके तैयार कर लिए हैं और आप देख सकते हैं हमारा जो नाश्ता है बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। खाने में बहुत ही टेस्टी।
आप भी इसी तरीके से बनाइए, बच्चों के टिफ़िन में दीजिए या फिर सुबह के नाश्ते में। तो मिलती हूँ कल सुबह नौ बजे ठीक इसी तरीके की एक और मज़ेदार और सिंपल रेसिपी के साथ। रेसिपी अगर अच्छी लगी होगी तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक ज़रूर करें। तो मिलती हूँ कल सुबह नौ बजे। Take care and bye.